हलो गाइस आज हम बात करेंगे गिलोए प्रस रस के बारे में इसमें गिलोए है तुलसी है बूमी आमला है एक अच्छा इम्मुनिटी बूस्टर है वाइरल इनफेक्शन के खिलाब हमें मदद करता है डेंगु में अमलेरीया और दूसरे वाइरल इनफेक्शन की वज़े से जो platelet count होते हैं उनको increase करने में मदद करता है fever को prevent करने में मदद करता है अगर हम composition के बारे में देखे तो इसमें गिलोए होता है 50%, तुलसी 30% और भूमी आवला 20% होता है डोजिज इसकी 20-30 ml रहे की दिन में 2 बार या doctor जिस तरह आपको आपकी condition के साफ से advice करता है उसके साफ से आप इसकी dodgy ले सकते हैं अगर हम indications की बात करते हैं तो जो कमजोरी हो जाते general diability जो होती है उसमें ये काफी useful साबित होता है immunity booster काम करता है body को detoxify करने में मदद करता है antiviral, antibacterial और antifengal activity होती है एक अच्छा antioxidant होता है ये antipiratic property भी होती है बुखार में भी ये काफी मदद कार साबित होता है इसमें anti-inflammatory property भी होती है जो apetitis होता है viral apetitis होता है liver के लिए काफी useful रहता है ये और इसके अलावा ये body से toxins को बाहर निकालने में बहुत हद तक मदद करता है एक अच्छा detoxified agent भी काम करता है अगर हम इसमें गिलोई की बात करते हैं जो गिलोई है उसका क्या यूज जाता है गिलोई एक अच्छा antipiratic और anti-inflammatory hub होती है जो हमें infection के खिलाब लडने में मदद करती है और जो viral infection की वज़े से platelet count कम हो जाते है उनको restore करने में उनको increase करने में मदद करता है और इसके अलावाब इसमें antioxidant बरपूर मातरा में होता है जिसकी वज़े से immunity को बढ़ाता है हमारी शरीर की और बहुत ज़्यादा ये detoxifying agent का काम करता है हमारी बोड़ी में जो toxins इखटे हो जाते हैं तो उनको निकालने में भी मदद करता है यूर्नी ट्रैक इंफेक्शन में हार्ट से रिलेटिड इसमें और लिवर से रिलेटिड इतने भी डिजीज हैं हमारी बोड़ी में जो वाइरल इंफेक्शन की वज़े से toxins इखटा हो जाते हैं उनको शरीर से बाहर निकालने का काम करती है तुलसी में कहीं प्रोपर्टी होती है एंटी बैक्टेरियल एंटी वाइरल एंटी फंगल एंटी इंफ्लामेटरी और एनलजेसिक प्रोपर्टी भी इसमें मिलती है बुमी अमला का लीवर में बहुत अच्छा यूज होता है लीवर में अगर कोई डैमेज आ चुका है हेपैटो टॉक्सिंस की वज़े से अंटी ओक्सिडेंट या अंटी वायल एक्टिविटी की वज़े से तो उसको इस्टोर करने में भी मदद करता है और डीटोक्सिफाई भी करता है लीवर को गिलोई प्रस से रिलेटिट किसी भी क्वैरी के लिए आप यहाँ दी गई information पर contact कर सकते हैं